हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे जो कि कोलकाता जोन का पीटी ख़त्म हो चुका है। तो कोलकाता जोन में कुल कितने छात्र क्वालिफाई किए हैं अभी तक टेंथ ऑफ फरवरी, दस फरवरी तक यह पीटी चला है, तो दस फरवरी तक कितने छात्र क्वालिफाई किए हैं तो उसके बारे में देख लेना है, और कितना कंपटीशन अब आपके जोन में रह गया है तो उसके बारे में बात करेंगे। और आपको पता ही होगा कि अभी तक आठ से नौ जोन का डीवी का लिस्ट आ चुका है। मतलब डीवी के लिए कुछ मतलब आठ नौ जोन ने छात्रों को कॉल कर लिया है। तो उस जोन में किस तरह से कट ऑफ इंक्रीज कर रहा है उस पैटर्न को समझते हुए हमने कोलकाता जोन के लिए भी एक्सपेक्ट कट ऑफ किया है कि कितना जा सकता है। हर किसी को डर लग रहा होगा कि कोलकाता जोन की कट ऑफ कितने जाने वाली है। तो हम पूरे एनालिसिस के साथ किस कम्युनिटी में कितने कट ऑफ बढ़ने की संभावना है उसको पूरे स्टडी के साथ हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस वीडियो को आपके लिए बनाने के लिए काफ़ी हमने इसके लिए मेहनत की है। तो चलिए पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हम आगे अब बढ़ते हैं मेन कंटेंट की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीस जनवरी को कोलकाता में चार सौ पचपन कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं, मालदा में छः सौ छियासी और आसनसोल में उन्नीस सौ उन्नीस कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं। फेल होने वाले स्टूडेंट की डाटा ये रहा। इसी तरह से हमने तीस, इकतीस, एक, दो, तीन, चार, छः फरवरी, सात फरवरी, आठ फरवरी, नौ और दस तक का डाटा को हमने ले लिया होगा। जो कि पीटी चलने का जो डेट था आपको तीस से लेकर के छः तक वैसे चलना था मालदा और आसनसोल में। उसके बाद छः, सात और आठ को मालदा और आसनसोल के लिए ब्लॉक डेट रखा गया था। कोलकाता में आठ तक चलना था और नौ और दस कोलकाता के लिए ब्लॉक डेट रखा गया है। तो सभी क्वालिफाइड कैंडिडेट को हम लिए हुए हैं, मतलब कितने टोटल क्वालिफाई किए हैं उसका डाटा हम लोगों ने ले लिया है। टोटल जो पार्टिसिपेट किए हैं फेल्ड और पास होने वाले कैंडिडेट की जो संख्या है, टोटल जो पार्टिसिपेट किए हैं तेईस हज़ार तीस के आसपास कैंडिडेट नौ तारीख तक का डाटा है ये। दस को अभी तक जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तब तक दस का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है, लेकिन देख सकते हैं दस में बहुत कम ही संख्या इंक्रीज करने की संभावना है, क्योंकि देख सकते हैं यहाँ पर जो कि फर्स्ट डे जो था ये मालदा में सत्रह पास किए हैं, नौ फेल किए हैं, मतलब सत्रह नौ छब्बीस कैंडिडेट पार्टिसिपेट किए थे यहाँ पर, और छब्बीस और ग्यारह सैंतीस कैंडिडेट पार्टिसिपेट किए थे यहाँ पर। दो दिन यहाँ ही ब्लॉक रखा गया था। यहाँ पर देखिए सेकेंड डेज में बारह कैंडिडेट यहाँ पर पार्टिसिपेट किया और यहाँ पर चार, तो मतलब ज़्यादा का अंतर इसमें डिफरेंस नहीं आएगा, बहुत कम ही यहाँ पर अब इनके दस से पंद्रह कैंडिडेट और इसमें ऐड हो सकता है। ठीक है, तो लगभग लगभग डाटा यही रहने वाला है आपका। तेईस सौ तीस पार्टिसिपेट किए, कॉल्ड किया गया था पीटी के लिए, क्वालिफाई किया तो छब्बीस हज़ार सात सौ छियालीस कैंडिडेट के आसपास के होंगे, इसी के आसपास ही बच्चे को कॉल किया गया था। उसमें से सिर्फ अठारह हज़ार एक सौ पचासी कैंडिडेट सिर्फ क्वालिफाई किया है। तो कितने कट ऑफ बढ़ सकता है, तो चलिए अब हम देखते हैं कि पीटी के लिए इस जोन का कट ऑफ कितना गया था, उसमें कितना बढ़ सकता है। देखिए एक चीज़ आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा कि अभी तक आठ से नौ जोन का जो कि डीवी का कट ऑफ जारी किया है, उसमें क्या हुआ है कि जिस जोन का कट ऑफ कम गया है, सपोज कीजिए अगर कहीं का ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ चालीस गया है तो वहाँ पर इसमें डीवी के लिए दस से ग्यारह नंबर तक बढ़ गया है, मतलब इक्यावन बावन तक कट ऑफ चला गया है डीवी के लिए। जहाँ पर कट ऑफ सबसे कम गया है, मतलब सबसे ज़्यादा गया है सिक्सटी एट सिक्सटी नाइन गया है, वहाँ पर कट ऑफ सिर्फ तीन से चार नंबर, बहत्तर से तिहत्तर नंबर तक का सिलेक्शन हुआ है। मतलब जहाँ पर कट ऑफ कम गया है वहाँ पर मेन कट ऑफ में ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है, जहाँ पर कट ऑफ हाई गया है वहाँ पर मेन कट ऑफ में ज़्यादा बढ़ने को नहीं मिला है। तो यही इसी के हिसाब से अगर आप देखते हैं कोलकाता जोन में, तो कोलकाता जोन में कट ऑफ काफ़ी हाई गया है। तो यहाँ पर बाकी जोन के अलावा यहाँ पर उतनी संख्या में मेन कट ऑफ में बढ़ोतरी नहीं होगी। देखिए मेन रीजन क्या है, जहाँ पर कट ऑफ ज़्यादा गया है, जैसे सपोज कीजिए अगर यू आर कैटेगरी में sixty nine point six zero अगर कट ऑफ पीटी के लिए गया है तो सिक्सटी नाइन के आसपास बहुत सारे कैंडिडेट होंगे।
ठीक है। उससे ऊपर हम जाएंगे तो स्टूडेंट की संख्या घटती चली जाएगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे उतना स्टूडेंट नंबर नहीं होगा, स्टूडेंट नहीं होगा जिन्होंने 80 प्लस मार्क्स ले, ले आए होंगे, बहुत कम ही ऐसे बच्चे होंगे। तो आपका कट ऑफ इतना इंक्रीज नहीं करेगा। लेकिन 69 के आसपास बहुत सारे बच्चे होंगे जिसको निकाल दिया जाएगा और मैक्सिमम 3 से 4 नंबर इसमें बढ़ेगा और आपका मेन फर्स्ट मेरिट लिस्ट का जो कट ऑफ डिक्लेयर किया जाएगा। मैक्सिमम 3 से 4 नंबर यूआर कैटेगरी में कलकत्ता जोन से नहीं बढ़ सकता है। इसी के हिसाब से अगर आप दूसरे जोन के अगर हैं, दूसरे जोन में अगर कट ऑफ आपका ज़्यादा चला गया है तो आप में भी ज़्यादा कट ऑफ नहीं बढ़, बढ़ सकता है। लेकिन अगर कट ऑफ कहीं का कम गया है, किसी कैटेगरी कम गया तो वहाँ पर ज़्यादा कट ऑफ बढ़, बढ़, बढ़ सकता है, मतलब बढ़ने को भी मिला है, 8-9 जोन तक आ चुका है, उसमें बढ़, बढ़ा है जहाँ पर कट ऑफ कम गया है। उसी तरह से देखेंगे हम एससी कैटेगरी में, तो एससी कैटेगरी में भी कितना है, अंठावन नंबर गया था, तो इसमें भी क्या होगा, ज़्यादा नंबर नहीं बढ़ेगा। आठ अंठावन नंबर है तो यहाँ पर 5 से 6 नंबर आपको यहाँ पर से बढ़ सकता है। मतलब अगर 63 से 64 नंबर है आपके पास, एससी कैटेगरी के हैं, तो आपका सिलेक्शन लगभग यहाँ से तय है, फर्स्ट डीवी में आपका सिलेक्शन हो जाना चाहिए। अगर एससी एसटी कैटेगरी में देखिए यहाँ से मात्र 48 गया है तो यहाँ पर कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा बढ़ेगा, ठीक है। मतलब 7 से 8 नंबर अगर आपके हैं, 9 नंबर मतलब अगर 56 प्लस है, अगर एसटी कैटेगरी के कोलकाता जोन में है 56 जोन, तो आपका स्कोर यह सेफ है, आपको फर्स्ट डीवी में आपका कॉल आ सकता है। ओबीसी तक इसी तरह से हम ओबीसी को देखते हैं तो ओबीसी का कट ऑफ काफ़ी हाई गया है, यहाँ पर 65.89 गया है, ठीक है। लेकिन अगर एक चीज़ देखिएगा तो ओबीसी के बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो कि पीटी क्वालिफाई किया, सबसे ज़्यादा कंपटीशन यहाँ पर ओबीसी में ही है। लेकिन ओबीसी में बहुत सारे बच्चे हैं जो कि यूआर कैटेगरी में चले जाएंगे, तो जिस कारण से यहाँ भी कटअप तो बढ़ना है, लेकिन काफ़ी कटअप हाई गया है। तो 65 है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी 4 से 5 नंबर बढ़ सकता है मेन कटऑफ में। मतलब अगर आपका 70 प्लस अगर स्कोर है तो आपका सिलेक्शन लगभग तय है, फर्स्ट डीवी में आपका सिलेक्शन तय है। अगर ई डब्ल्यू एस का देखिए यहाँ 50 गया है तो यहाँ से 8 से 9 नंबर या 7 से 8 नंबर यहाँ पर आप मेन डीवी को जो लिस्ट आएगा उसमें बढ़ सकता है। 8 से 9 नंबर मतलब अंठावन संतावन प्लस अगर आपका स्कोर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में है तो आपका लगभग सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन अगर जिस स्टूडेंट का सिलेक्शन फर्स्ट डीवी में नहीं होता है, नहीं हो पाता है, तो आपको निराश होने की ज़रूरतें नहीं है, क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कि ग्रुप डी का ज्वाइन नहीं कर पाते हैं या फिर वह उनका सिलेक्शन कहीं और अभी देख रहे होंगे एनटीपीसी में, एनटीपीसी में बहुत सारे बच्चे चले जाएंगे यहाँ से, बहुत सारे बच्चे किसी और भी जॉब की तैयारी कर रहे होंगे तो वहाँ भी जा सकते हैं। तो बहुत सारे बच्चे ज्वाइन भी नहीं करेंगे, बहुत सारे पोस्ट वैकेंट रह जाती है। सेकंड डीवी लिस्ट आएगा, थर्ड डीवी लिस्ट आएगा, तो लगभग लगभग आप सभी का जिनका भी पीटी हो गया है लगभग लगभग सभी का सिलेक्शन हो ही जाता है। तो आप घबराना नहीं है, फर्स्ट डिवीज़न में नहीं होगा, सेकंड में होगा, थर्ड में होगा। तो आपको सबसे पहले आपको पहले धैर्य रखना है, आपका सिलेक्शन हो सकता है इस RAILWAY GROUP D में और आप आगे तैयारी भी जारी रखें, इससे बेहतर भी आप जॉब ले सकते हैं। तो चलिए, जो भी छात्र हैं यहाँ पर देख रहे हैं वीडियो, इस चैनल पर अगर नए हैं इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और आप लोग अपना अपना मार्क्स कैटेगरी के साथ इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। देखते हैं कि वहाँ से आपको हम गाइड कर सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, होगा या कि नहीं होगा। तो चलिए हम वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद।